हलो फ्रेंट्स आप में से काफी सारे लोग देखे होंगे प्लास्टो कम्पनी ने अभी कुछ महाहिने पहले ही प्लास्टो six layer gold में high pressure और jet pressure नाम से दो tank launch किया है तो आज के इस वीडियो लोगे है प्लास्टो के इसी jet pressure वाले tank के बारे में पूरा detail में review दूँगा इसके benefits भी बताऊंगा और इसके कुछ drawbacks भी बताऊंगा और इसके rates के बारे में भी बताऊंगा कि यह क्या rate में भीक रहा है और वीडियो के आखिर में यह भी बताऊंगा कि हमें इस jet pressure वाले tank को खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए चलिए सबसे पहले मैं इस tank को आपको physically दिखाता हूँ यह tank कैसा दिखता है तो यह है दोस्तो प्लास्टो का 6 layer gold jet pressure वाला tank 1000 liter वाला इसमें इसके कुछ features लिखे हुए है कि यह tank 99% तक bacteria और fungal को kill करता है और यह एक antibacterial tank है देख सकते हैं आप इसका height मेरे height से भी बराबर है यह देख सकते हैं इसके अगर अंदर को देखें तो इसका अंदर एक गहरा कुवा टाइप का दिख रहा है क्योंकि इस tank के height को बढ़ा दिया गया है और इसके diameter को छोटा कर दिया गया है और इसको देखने के बाद मेरे को इसको दो benefits ही नजर आये हैं इसका पहला benefits अगर आपके घर में family member जादा है और आपके घर में जो हाँ टैंक लगाना है वहाँ आपको सक्रा जगा बच रहा है याने 1000 लिटर का tank लगाने का जगा नहीं बच रहा है क्योंकि 1000 लिटर का diameter बढ़ा होता है वो 10 size का होता है और सक्रा जगा है तो उसमें आप 500 लिटर का tank लगाएंगे क्योंकि 1000 लिटर का tank बढ़ा है सक्रा जगा होने के नाम से आप 500 लिटर का tank लगाएंगे और 500 लिटर का जल्दी खाली हो रहा है क्योंकि आपके घर में family member जादा है तो उसमें आपको 1000 लिटर tank लगाने की अँशकता पड़ेगी, तो यह tank वहीं लगाया जा सकता है जहां सकरा जग्या है तो इसके वज़े से height बढ़ने के वज़े से पानी का pressure थोड़ा सा बढ़ जाता है तो आपके घर के जितने भी नल्स लगे होंगे बातरूम में, किचन में कमोट में, jetty spray अगेरा जो भी लगा होगा उसमें थोड़ा सा pressure जादा आएगा, ऐसा company बोल रही है ये थोड़ा सा सहीं भी है, क्योंकि tank की height जादा है, और उसमें पूरा full पानी भरेंगे, तो tank की height जादा होने के नाम से, नल्स में pressure थोड़ा सा जादा आएगा, ये इसका दूसरा benefits भा, कि bathroom के जितने भी नल लगे होंगे, उसमें pressure जादा आ सकता है अगर मैं rate की बात करूँ, तो इसका rate जादा high भी नहीं है, इसका rate पहले के जो tank आते है, six layer gold tank, उसी के बराबर रखा गया है इसका rate को बढ़ाया नहीं गया है, ये कि पहले वाला six layer gold का 1000 लीटर का tank, 5000 रुपे से लेके 52 रुपे में आ जाता था सेम ये high pressure और jet pressure वाला six layer gold water tank का 1000 लीटर का 5000 रुपे से लेके 52 रुपे तक में आपको easily मिल जाएगा, अब अगर इसके drawbacks की बात करें, तो इसका एक ही drawbacks है, अगर जिस area में ज्यादा cyclone आते है, या फिर ज्यादा आन्धी तूफान आता है, उस area में अगर आप high pressure और jet pressure वाले tank को लगाएंगे, क्योंकि इस tank की hide बड़ी है, तो अगर जोर से आन्धी तूफान आया, तो ये tank हिलने लगेगा, क्योंकि इसका base एकदम सक्रा है, और height बड़ी है, height बड़ी होने के नाम से, ये tank हिलने लगेगा, हो सकता है, धक्कन उड़ जाए, तेज आन्धी में, या फिर ये tank ही खिसकना जाए, ऐसा इसमें हो सकता है, अगर है, अगर आपके घर के छट में space का दिक्कत है, तो आपको इस tank को लगाना ही चाहिए, तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like कर दिजीगा, और हमारे इस चैनल को subscribe करके, आप हमें support कर सकते हैं, तो चले मिलते हैं, इसी तरह के next informative वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिंद फ्रेंद